आपका सौवागत है आज हम आपको नीवू के फैदों के बारे में बताएंगे अगर आपने हमारी चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो हमारी चैनल को सब्क्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताके हमारी आने वाली वीडियो आसानी से आप तक पहुँच स की नीवू पानी को अगर देशी कॉल्डिनिंग कहा जाए तो इसमें कुछ गलत नहीं होगा प्रोटीन कार्वो हाइडरेट बिटामिन और मिन्नर से भरपूर ये पैसेथ और सौंदरे से जुड़े इतने फायदे देता है जितने आप सोच भी नहीं सकते जानिये नीवू प बिटामिन C का बहतर स्रोत है साथ ही इसमें विमिन बिटामिन जैसे थियामिन, रिवोफ, लोविन, नियासीन, बिटामिन B6, फॉलेट और बिटामिन E की थोड़ी मातरा मौजूद रहती है ये खराब गले कबज, किडनी और मसूरों की समस्याओं में रहत पहुंचाता है साथ ही बलड प्रेशर और तनाप को कम करता है तवचा को सुस्थ बनाने के साथ ही लिवर के लिए भी ये वेतर होता है पाचन किरिया बजन संतुलित करने और कई तरह के कैंसर से बचाप करने में नीवू पानी मददगार होता है नीवू पानी में कई तरह के मिन्नस जैसे आईरन, मिगनेशियम, फासपोरस, कैल्शियम, पोटर्शियम और जिन पाई जाते हैं किड्नी इस्टोन नीवू पानी स्वास पर पढ़ने वाला सबसे महत पूर्ण फायता है इसका किड्नी स्टोन से रहत पहुचाना मुक्य रूप से किड्नी स्टोन शरीर से बिना किसी परिशानी के निकल जाता है लेकिन कुछ मामलों में ये यूरीन के वहाव को बिलॉप कर देते हैं जो अतेहदिक पीड़ा का कारण बनता है नीबू पानी पीने से शरीर को रिहाइडरेट होने में मदद मिलती है और ये यूरीन को पतला रखने में मदद करता है साथ ही ये किड्नी स्टोन बनने के किसी भी तरह के खत्रे को कम करता है डाइबिटीज में नीबू पानी हाई शुगर वाले जूस हुआ डिरिंग का बहतर विकल्पूर माना जाता है खात तोर से उनके लिए जो डाइबिटीज के मरीज है या बजन कम करना चाहते है ये शुगर को गंबी इस्ता तक पहुचाए बिना शरीर को प्रिहाइडरेट हुआ एनरजाइज करता है पाचन किरिया में फैदे मंद है नीबू नीबू पानी में मौजूद नीबू का रस हाइडरो कलोरिक एसेड और पित सिक्रेशन के प्रोडक्शन में विरद्धी करता है जो पाचन के लिए अवशक हैं साथ ही ये एसिडिटी और गाठिया के खत्र को भी कम करता है जो लोग आम तोर पर पाचन संबंदी समस्याओं जैसे अब्डूमिनल, क्रेब्ट, व्लोटिंग, जलन और गैस की समस्या आदी से परिशान होते हैं उन्हें नीमित रूप से नीबू का पानी पीना चाहिए कबज में नीबू का उप्योग अगर आपको कबज की समस्या है तो नीबू पानी आपके लिए बहुत फायदे मन्द है परती दिन सुभा गरम नीबू पानी पीए और पूरे दिन कबज की समस्या से दूर रहें इम्मुनिटी सिस्टम बढ़ाने में नीबू पानी वायो फिलरवो नॉइड बिटामिन सी और फायटो न्यूटिरिंस का भेता स्रोत है जो शरीर की पति दोदक शमता की शक्ति बढ़ाने में मदद करता है इसमें मौजूद अवशक बिटामिन्स और मिन्नल्स के कारण य शरीर के एनरजी लेवल को बढ़ाने में मदद करता है खराब गला नीबू पानी को गुन-गुना करके पीने से गले की खराबी या फैरिंजाइटिस में आराम पहुचता है वजन कम करने में हर सुबह शहद के साथ गुन-गुना नीबू पानी पीने से अतिरिक्त वजन आसानी से कम किया जा सकता है मसूडों की समस्या नीवू पानी पीने से मसूडों से संबंदित समस्याओं से राहत मिलती है नीवू पानी में एक चुटकी नमक मिलाकर पीने से बहतर परिना मिलते है कैंसर बिरोधी है नीवू कैंसर से बचाप के लिए नीवू पानी पीना फायदे मन्द होता है शोध अध्यन बताते हैं कि नीवू अपने एंटी ट्यूमर गुनों के साथ कैंसर के खत्रे को कम कर सकता है हिस्ट्रेस और बिलड प्रेशन नीवू पानी का एक और फायदा ये है कि इसमें बिलड प्रेशर को कम करने के गुन के साथ ही तनाब डिप्रेशन और अफसाद कम करने के गुन पाये जाते हैं नीवू पानी पीने से तुरद ही आपको आराम का अनुगम होगा तुच्चा की देखवाल नीवू पानी पीने से तुच्चा जवन नजर आती है नीवू एंटी आउकसिडन्स गुनों से भरपूर होता है डाइरिया और मासिक चक्र यह डाइरिया जैसी समस्यों में असरदार होता है मासिक चक्र के दोरान माहिलाएं तीन से चार नीवू के रसका परियोग कर दर्द से निज़ात पा सकती है नीवू का ज़्यादा से ज़्यादा लाग उठाने के लिए इसे गरम पानी में पिलाग मिला कर पिये विवर्स यह नीवू के कुछ फाइदे थे इसके क्या-क्या नुकसान होते हैं वो जान लेते हैं एक रिसर्च के मताबिक नीवू पानी में मौझूद ऐसे तूट एनमल को कमजोर बना देता है नीवू में सिट्रिक एकसिड होता है जो दातों की सबसे भारी परत को नुकसान पहुंचाता है इसलिए बहुत जादा नीवू पानी का सेबन नहीं करना चाहिए अगर आप बहुत जादा नीवू का रस पीते हैं तो आपका पेट खराब हो सकता है क्योंकि खाने को पचाने वाल एकसिड की मातरा जादा होने से पेट में दर्द और जलन की समस्या बढ़ जाती है इसलिए नीवू के रस का जादा सेबन ना करें नीवू में बिटामिन सी की बरपूर मातरा होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि यदि शरीर में जरूरत से ज़्यादा बिटामिन सी हो जाए तो यह आईरन को भी ज़्यादा अवशोशन करती है और आईरन की अधिक मातरा शरीर के लिए हानी कारफ साबित होती है बहुत जादा नीवू पानी पीने से हड़ियां कमजूर हो जाती है क्योंकि नीवू में मौजूद एसिट का हड़ियों पर बुरा परवाब पड़ता है इसलिए बहतर होगा कि आप डॉक्टर से सला लेकर ही नीवू का प्योग करें जिन लोगों को गैस या एसिडिटी की समस्या है उन्हें नीवू पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि नीवू पानी पीने से पाचन किरिया परवाबित होती है और इससे एसिडिटी और गैस की समस्या बढ़ सकती है नीवू पानी के ज़्यादा सेबन से माइगरेंट भी हो सकता है जिन लोगों को अस्तमा की समस्या है यदि वो नीवू पानी का सेबन करते हैं तो उनकी समस्या और बढ़ सकती है वीवर्स आज की वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ वीवर्स आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कॉमेंट में जरूर बताएं